ओम श्री गणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Vrat Katha Astrologer में स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम गर्भवती महिला के सातवें, आठवें और नौवें महीने में कौन से ऐसे सटीक लक्षण दिखाई देते हैं जिससे कि आप आसानी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको एक बेटा होगा या फिर एक बेटी होगी। दोस्तों, उसी की हम जानकारी दे रहे हैं। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को दबा दें जिससे मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, सातवें, आठवें और नौवें महीने में बहुत सारे ऐसे सटीक लक्षण होते हैं जिससे कि आप एक आसानी से अंदाज़ा ज़रूर लगा सकते हैं। सबसे पहले लक्षण की बात करें तो दोस्तों, अगर सातवें आठवें महीने से अगर आप ध्यान से देखें तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपके जो बच्चे की फीलिंग है आपको ज़्यादातर किस साइड आपको महसूस होती है। दोस्तों, अगर आपको अपने बच्चे की जो मूवमेंट है लेफ्ट साइड महसूस होती है और अधिकतर जो नाभि के निचले वाले हिस्से में अगर आपको ज़्यादातर महसूस होती है, खाना खाने के बाद आप जब भी नोटिस करते हैं या रेस्ट करते हैं तो उस समय पर आपको ये नोटिस करना है कि आपके बच्चे की जो मूवमेंट है वो किस साइड है, लेफ्ट साइड है या राइट साइड है, और नाभि के निचले वाले हिस्से की तरफ ही आपको मतलब महसूस होती है तो ये लड़का होने का लक्षण माना जाता है। वहीं पर अगर आपको नाभि से ऊपर के हिस्से में अपने बच्चे की मूवमेंट फील होती है, यानी उसकी आपको मूविंग फील हो रही है नाभि से ऊपर वाले हिस्से में, तो ये लक्षण लड़की होने का माना जाता है। दोस्तों, अगर आपको देखिए लेफ्ट साइड और नाभि के निचले हिस्से में महसूस हो रही है तो ये लक्षण बेबी बॉय होने का माना जाता है। अगला लक्षण है दोस्तों, सातवें आठवें महीने में अगर आपके कमर में बहुत ज़्यादा पेन रहता है, दर्द रहता है, या फिर आपके सिर में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है तो यह लक्षण बेबी बॉय होने का माना जाता है। वहीं पर अगर आपको अपनी टांगों में मतलब जैसे झंझनाहट, दर्द, ऐठन या पैरों की पिंडलियों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है और ये दर्द आपको पूरे नौवें महीने तक रहता है तो ये लक्षण देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। अगला लक्षण है दोस्तों, अगर आपके बाल, आपके हाथ पैर अगर आपके बहुत ज़्यादा रूखे, खुश्की हो गया, उनकी नमी कम हो गई है, या आपके बाल ज़्यादा रूखे या थोड़ा थोड़ा सा आपको मतलब रूखापन, थोड़े से ऑयली से अगर आपके बाल लगते हैं तो ये लक्षण देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। अगला लक्षण है दोस्तों, अगर आपको सातवें आठवें महीने में अगर आपको अपनी आवाज़ में भी थोड़ा सा मतलब अगर चेंज दिखाई दे रहा है, जैसे आपकी आवाज़ में थोड़ा सा भारीपन आ गया है, तो ये लक्षण भी देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। वहीं पर दोस्तों, अगर आपके दाहिने यानी राइट ब्रेस्ट में अगर दूध जैसा पानी जैसा निकलना स्टार्ट हो गया है तो ये लक्षण भी देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। वहीं पर दोस्तों, अगर आपने आपके दाहिनी जांघ में मतलब जो आपके राइट साइड की जो जांघ है उसमें आपको थोड़ा सा खिंचाव, भारीपन लगता है तो ये लक्षण भी देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है।
अगला लक्षण है दोस्तों, अगर आपकी जो नाभि है सातवें आठवें महीने में बाहर निकल आई है और उसका जो कलर है बहुत ज़्यादा डार्क हो गया है और आपकी जो बॉडी पर अनचाहे बाल हैं उनकी ग्रोथ बढ़ने लगी है, यानी कि मुहासे निकलना आपके फेस पर या अनचाहे बालों की ग्रोथ बढ़ना, ये लक्षण भी बेबी बॉय होने का माना जाता है। अगला लक्षण है दोस्तों, अगर आपके देखिए सातवें आठवें महीने में आपके जो नाखून है उनका जो कलर है अगर मतलब ज़्यादा अगर येलो कलर में आपके नाखून हो गए हैं, उनकी ग्रोथ बढ़ रही है और वो नाखून आपके बार बार टूटते रहते हैं, तो ये लक्षण भी बेबी बॉय होने का माना जाता है। अगला लक्षण है दोस्तों, अगर गर्भवती महिला को स्वप्न में बार बार अगर नारियल, सेब या फलों की टोकरी इस तरह की अगर चीज़ें दिखाई देती हैं, जैसे आम, सेब, केला, इस तरह के अगर फल आपको दिखाई देते हैं ज़्यादातर, तो ये लक्षण बेबी बॉय होने का माना जाता है। वहीं पर दोस्तों अगर गर्भवती महिला को हरी मिर्च, मतलब भिंडी, लौकी इस तरह के अगर आपको मतलब सब्जियां या लीची इस तरह के फल दिखाई देते हैं, स्त्रीलिंग यानी फीमेल जेंडर के अगर आपको फल या सब्जियां दिखाई देती हैं तो माना जाता है कि आपने एक बेबी गर्ल को कंसीव करा है। अगला लक्षण है दोस्तों, अगर सातवें आठवें महीने में नौवें महीने में अगर आपको यूरिन की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई है, यानी आपको दस दस मिनट में बार बार ही पेशाब जाना पड़ता है और आपको साथ ही देखिए वाइट डिस्चार्ज की भी प्रॉब्लम हो रही है, यानी आपका सफ़ेद पानी बहुत ज़्यादा जाने लग गया है और उसका कलर बहुत ज़्यादा आपको वाइट में या हल्का लाइट येलो में अगर दिखाई दे रहा है, तो ये लक्षण भी देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। अगला लक्षण है दोस्तों, अगर आपको सातवें आठवें महीने में अपना जो पेट है वो देखिए गोल ना मतलब गोल ना होकर यानी फुटबॉल जैसा नहीं दिखाई देता, बल्कि आपको थोड़ा चपटा दिखाई देता है और उसका झुकाव नीचे की तरफ हो गया है, यानी बिल्कुल गोल ना होकर अगर आपका पेट चपटा दिखाई दे रहा है तो ये लक्षण देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। अगला लक्षण है दोस्तों, अगर आपको सातवें आठवें महीने से ही जो मतलब आपको हल्का फुल्का पेट के निचले हिस्से में खिंचाव महसूस होता है, यानी दर्द होता है, आपका पेट बहुत ज़्यादा कड़क हो गया है और आपको चलते फिरते यानी उठने बैठने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होने लग गई है, आपको हल्का हल्का खिंचाव या दर्द महसूस होता है पेट में, तो ये लक्षण देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। दोस्तों ये काफ़ी सारे लक्षण हमने बताए हैं जिससे कि आप एक अंदाज़ा ज़रूर लगा सकते हैं कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव करा है या बेबी गर्ल को। दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सभी को ओम श्री गणेशाय।